प्रिय विद्यार्थियों, बी.ए.पार्ट सेकंड भूगोल प्रायोगिक के अंतर्गत द्विविम आरेख में चक्र आरेख एक महत्वपूर्ण आरेखों की श्रेणी में आता है, जिसे चक्र आरेख या विभाजित वृत्त आरेख भी नाम दिया जाता है। इंग्लिश में इसको व्हील डायग्राम, पाई डायग्राम और डिवाइडेड सर्कल डायग्राम के नाम से जानते हैं। ये एक द्विविम आरेख है जिसमें दिए गए मूल्यों को एक वृत्त के क्षेत्रफल के द्वारा प्रकट किया जाता है और विभिन्न जो मद हैं उनमें दिए गए मूल्यों को उस एक वृत्त के अंतर्गत ही वृत्त को विभाजित करके भिन्न-भिन्न मूल्यों को प्रकट किया जाता है। इस कारण से इसको विभाजित वृत्त आरेख भी कहा जाता है। इसको बनाने की विधि बहुत सरल है, बहुत आसानी से हम इसको बना सकते हैं। पहले एक वृत्त अपनी सुविधानुसार कोई भी त्रिज्या लेकर के खींचा जाता है। इस बात को आप नोट करें, ध्यान रखें। वृत्त की त्रिज्या हम हमारी मर्जी से, हमारी सुविधानुसार कागज के साइज को ध्यान में रखते हुए निर्धारित करते हैं। इसके लिए कोई फॉर्मूला नहीं है, कोई मापक नहीं है। वृत्त खींच लेने के बाद जो हमारे पास दिए गए मूल्य हैं, दिए गए आंकड़े हैं, उन दिए गए आंकड़ों को ध्यान में रखते हुए हम सबसे पहले उन दिए गए आंकड़ों का योग प्राप्त कर लेते हैं और योग प्राप्त करने के बाद चूंकि वृत्त में हमने अभी आपको बताया कि वृत्त का विभाजन किया जाता है मूल्यों के अनुपात में, तो मूल्यों के अनुपात में वृत्त का विभाजन करने के लिए हम प्रत्येक दिए गए मूल्य के लिए, प्रत्येक दिए गए घटक के लिए हम उसके क्षेत्रफल अथवा उसके मूल्य के अनुपात में उस घटक के लिए वृत्त के कोण को, वृत्त के अंश को ज्ञात करते हैं। वृत्त का अंश संबंधित घटक के लिए कितना होगा वह हम ज्ञात कर लेते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले दिए गए मूल्यों को अवरोही क्रम में जमा लेते हैं, बड़े से छोटे के क्रम में जमा लेते हैं और बड़े से छोटे के क्रम में जमाने के बाद हम उनके अंशों का मान ज्ञात करते हैं।
अंशों का मान आने के बाद संपूर्ण जो अंशों का मान होगा, मतलब कुल योग जो अंशों का होगा, वो वृत्त के कुल अंशों के योग के बराबर होगा, अर्थात 360 डिग्री होगा। तो इस तरीके से हमने प्रत्येक घटक के अंशों का मान ज्ञात कर लिया। उसके बाद हम सभी कोणों का, सभी अंशों का संचयी मान और ज्ञात कर लेते हैं। संचयी मान ज्ञात करने के लिए मान लीजिए पहले जो घटक का मूल्य आया है, अंशों में उसकी जो वैल्यू आई है, वो वैल्यू जैसे कि तैसी रह जाएगी और दूसरे की जो वैल्यू है वो पहले वाली में जोड़ करके उसके सामने लिख देंगे तो वो संचयी मान उसका हो जाएगा। फिर तीसरे की वैल्यू ऊपर की दोनों वैल्यूज में जोड़ देंगे, अंशों में जोड़ देंगे तो वो तीसरे का संचयी मान हो जाएगा। और इसी प्रकार से चौथे की वैल्यू को ऊपर की तीन की वैल्यूज में जोड़ देंगे तो चौथे का संचयी मान हो गया। और इस प्रकार से सभी का संचयी मान अगर मिला देते हैं तो वो हमारे कुल योग के बराबर 360 डिग्री आएगा। तो ये तो एक हमारा प्राइमरी वर्क हो गया इसमें। और ये प्राइमरी वर्क करने के बाद, कैलकुलेशंस करने के बाद, मतलब इसको हम दो भागों में बांट सकते हैं। ए व्हील डायग्राम का जो काम है उसको, पहला उसका कैलकुलेशन वर्क है। कैलकुलेशन वर्क यही है जो मैंने आपको बताया। आपके पास कोई घटक दिया हुआ होगा, उससे संबंधित आंकड़ा दिया हुआ होगा, उसके बाद आपको उसका कोण निकालना है अंशों में और उसके बाद अंश का संचयी मान निकालना है। ये आपका कैलकुलेशन वर्क हो गया। कैलकुलेशन वर्क के बाद आपको चक्र आरेख की रचना करने के लिए जैसा अभी हमने चर्चा की, हम चक्र आरेख के लिए कोई एक त्रिज्या अपनी आवश्यकता अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार लेकर के एक वृत्त की रचना करते हैं। वृत्त में वृत्त के केंद्र को उत्तर दिशा में हम उसकी एक त्रिज्या खींच लेते हैं और उत्तर दिशा में एक त्रिज्या खींचने के बाद हम बड़े से छोटे की ओर, अभी हमने बताया था अवरोही क्रम में हमने जमा लिए हैं, तो सबसे बड़े मूल्य को सबसे पहले लेते हैं, उसका अंश पहले हम लेकर के एक कोण बनाते हैं। उत्तर से हम क्लॉकवाइज चलते हैं, घड़ी की दिशा में चलते हैं उत्तर दिशा से, तो हमने पहला मान लेकर के कोण बना लिया, उसके बाद दूसरा जो मान है वो लेकर के बना लिया। हम दोनों तरीके से बना सकते हैं। यदि हम आधार पहले वाली जो अर्ध व्यास है, पहली त्रिज्या है, उसी को मानते हैं, तब तो हम संचयी मान के हिसाब से कर सकते हैं, या हम जो वास्तविक मान है पहली अंश ले लिया, उसका कोण बनाया, उसके बाद दूसरे अंश का कोण दूसरी रेखा को आधार मानकर बनाया, फिर तीसरी को, चौथी को। लेकिन चूँकि हमने संचयी मान ज्ञात कर लिया है तो हम जो हमारे पास चांदा है, सर्किल है, उस सर्किल से हम एक ही आधार रेखा लेते हुए आराम से कोण बना सकते हैं। पहले में हमने पहले घटक का अंश लिया, उसके बाद दूसरे को मिला करके संचयी मान लेकर के दूसरा कोण बनाया, फिर तीसरे को मिला के संचयी मान आया, उससे तीसरा कोण बनाया, चौथा, पांचवा, जितने घटक हैं उतने हमने कोण बना दिए। और इस तरीके से आपका एक विभाजित वृत्त बन गया जिसमें विभिन्न मूल्यों को दर्शाया जाता है। आप इन विभिन्न मूल्यों को दर्शाने के लिए घटकों को स्पष्ट तौर पर समझ में आ जाए कि कौन सा घटक कौन सा आ, सर्किल में घटक को किस शेड से दिखाया गया है। एक अलग अलग शेड उसको हम दे देते हैं। जैसे हमने एक मूल्य कोई भी था उसको हमने मान लीजिए कोई अपनी शेड दी, आड़ी लाइन से दिया, तो दूसरी को हम आड़ी लाइन में दूसरे ढंग की आड़ी लाइन ले सकते हैं या चौखाना ले सकते हैं, तीसरे में डॉट ले सकते हैं, चौथे में डॉट को थोड़ा पहले डॉट जो लिया है उससे छोटा कर सकते हैं, फिर हम कोई और शेड ले सकते हैं। इस तरीके से भिन्न भिन्न शेड भरते हुए हम उस सर्किल में ये सारी वैल्यूज दर्शा देते हैं। नीचे हमने जो शेड सर्किल में दिखाई है वही शेड नीचे इंडेक्स में दिखा देते हैं, संकेत लिख देते हैं, इंडेक्स बना देते हैं। कई बार हम प्रतिशत मूल्यों में भी, प्रतिशत में भी मूल्यों को दर्शाते हैं। अगर हमें प्रतिशत में मूल्यों को दर्शाना है तो हमारे सर्किल में ठीक हमने जो पहला अर्धव्यास वृत्त का लिया था, घड़ी की सुई जहाँ बारह बजाती है, ठीक उत्तर में वहाँ पर ज़ीरो लिख देते हैं। और उसके बाद में हम जो हमारी टोटल परिधि है उस परिधि को हम सौ भागों में विभाजित कर लेते हैं और सौ भागों में विभाजित करके जो माप आती है उस माप को लेकर के पाँच पाँच डिग्री के अंतर पर पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस और ऐसे करते हुए हम वापस सौ तक आ जाते हैं। तो पचानवे और उसके बाद ज़ीरो ज़ीरो लिख देते हैं, तो ज़ीरो और सौ का एक ही स्थान होगा। उस तरीके से हम इसको प्रतिशत में भी प्रदर्शित कर सकते हैं। तो ये था हमारा चक्र आरेख। इस चक्र आरेख को बनाने के लिए बहुत ही सरल ये विधि हमारी है।
एक उदाहरण मैं आपको छोटा सा देता हूँ यहाँ। मान लीजिए कोई भूमि हमारे पास दी हुई है, भूमि के भिन्न भिन्न वर्ग हैं, कृष्ण भूमि है, वन है, कृषि के लिए अप्राप्य भूमि है, परती भूमि के अतिरिक्त अन्य कृष्ण भूमि है और परती भूमि है। ये हमारे पास पाँच वर्ग हैं मान लीजिए, और इनका क्षेत्रफल हमारे यहाँ दिया हुआ है करोड़ हेक्टेयर में। मान लीजिए कृष्ण भूमि के लिए चौदह दशमलव जीरो दो करोड़ हेक्टेयर, वन के लिए छः दशमलव छः आठ हेक्टेयर, कृषि के लिए जो अप्राप्य भूमि है तीन दशमलव नौ पाँच हेक्टेयर, परती के अतिरिक्त जो अन्य कृष्ण भूमि है तीन दशमलव तीन छः करोड़ हेक्टेयर और परती भूमि के लिए दो दशमलव चार जीरो हेक्टेयर है। ये हमारा कुल क्षेत्रफल अलग अलग मदों में दे दिया। अब हमने इसका योग निकाल करके कुल क्षेत्रफल हमारा जो भूमि वर्गीकरण का है वो निकाल लिया। अगला मैंने आपको कॉलम बताया था, इनके लिए हम वृत्त के अंशों की गणना करेंगे। तो वृत्त के अंशों की गणना कैसे करेंगे? हमारी कृष्ण भूमि के अंतर्गत जो क्षेत्रफल आया उसके लिए कितना अंश होगा, उसका मूल्य बटा हमारा जो कुल क्षेत्रफल है वो। इस उदाहरण में देखें तो कृष्ण भूमि का मूल्य है चौदह दशमलव जीरो दो, तो चौदह दशमलव जीरो दो बटा कुल क्षेत्रफल अर्थात तीस दशमलव चार एक और गुणा हम कर देंगे वृत्त के कुल अंशों से अर्थात 360 डिग्री से। तो चौदह दशमलव जीरो दो बटा तीस दशमलव चार एक गुणा तीन सौ साठ करते हैं तो उसकी वैल्यू निकल करके आती है। इसको हम पूर्णांक में ले लेंगे, अंशों में हो सकेगा उतना या उसके नियरेस्ट पॉइंट जो भी होता है उसमें ले लेंगे, तो ये एक सौ छियासठ डिग्री आता है। दूसरा हमने देखा हमारा छह दशमलव छह आठ के लिए, छह दशमलव छह आठ के लिए छह दशमलव छह आठ बटा तीस दशमलव चार एक गुणा तीन सौ साठ किया तो ये वैल्यू आ गई सेवेंटी नाइन डिग्री। और इसी प्रकार से समस्त जो घटक हैं उनके लिए हमने कोणों के मान ज्ञात कर लिए और कोणों के मान ज्ञात करके हमने पहला कोण उत्तर दिशा से बनाते हुए एक सौ छियासठ डिग्री का बना दिया, दूसरा हमारा मान था उन्यासी डिग्री का, तो उसको हमने, हाँ अगला एक मैं आपको बताना भूल गया, पहला ये सारे कोणों के मान लेने के बाद हम एक संचयी मान ज्ञात करते हैं। तो संचयी मान में पहली जो हमारी कॉलम है उसमें तो वही आ जाएगा, क्योंकि उससे ऊपर कोई मान नहीं है, इसलिए वही मान एज it is आएगा एक सौ छियासठ डिग्री। और दूसरा संचयी मान होगा एक सौ छियासठ प्लस सेकंड वाले की जो वैल्यू है कोण की प्लस उनासी, सेवेंटी नाइन, तो टोटल होगा टू फोर्टी फाइव डिग्री। और उसके बाद थर्ड संचय मान हो गया ये 245 ऊपर के दोनों की जो वैल्यू है इसमें थर्ड वैल्यू 46.8 डिग्री जोड़ दिया तो ये आ गया 291.8 डिग्री। फोर्थ के लिए संचयी मान हो जाएगा 291.8 डिग्री प्लस जो फोर्थ की वैल्यू है 39.8 डिग्री, ये आ जाएगा 331 प्लस 331.6 डिग्री। और लास्ट वाला इसमें और जोड़ देंगे 28.4 डिग्री तो आ जाएगा कुल 360 डिग्री। तो इस तरह से ये हमने अंशों के मान ले लिए। इसके बाद हमने इसी क्रम में कोण बना दिए और कोण बनाने के बाद जो मैंने ऊपर आपको प्रक्रिया बताई है उसके अनुसार आपने इसमें शेड भर दी और अगर प्रतिशत मान दर्शाना है तो ऊपर एक दूसरा सर्किल खींच करके उसमें आप पाँच पाँच डिग्री के अंतर के ऊपर कोणों की जो वैल्यू आपने प्रतिशत के हिसाब से निकाली थी वो लेकर के पाँच पाँच डिग्री की पाँच पाँच प्रतिशत, सॉरी, पाँच पाँच प्रतिशत का मान देखते हुए आप उनको दर्शा देंगे और ऊपर उसका हेडिंग लिख देंगे, लैंड यूटिलाइजेशन इन, अगर इंडिया है तो इंडिया, राजस्थान है तो राजस्थान, और उसका ईयर लिख देंगे और नीचे डायग्राम का नाम लिख देंगे व्हील डायग्राम। तो ये।